ये बाहर वाले की वजह से मुझे ऐसा लग रहा है बहुत सारे अनफेयर इविक्शन हुए हैं, क्योंकि मेरा वोटिंग इतना अच्छा था, पर उस बाहर वाले ने ऐसे कैंडिडेट्स को सेव किया जिनकी वजह से मैं निकल गई। वो हमें टाइम का तो वहाँ पे अंदाजा होता नहीं था कितना क्या टाइम हो रहा है। हम लोग सोते थे और तुरंत गाने बजने लग जाते थे। हमें लगा अभी तो हम सोए हैं और अभी उठा दिया गया। लोग उनसे बनवाते उन्हें पे करते हैं। उनकी एक वॉइस रिकॉर्डिंग है मेरे पास जिसमें उन्होंने अरमान के लिए वीडियो तो बनाई पर उन्होंने नाम गलत ले दिया।
हम्म।
आपका असली पति है कौन? मेरे हिसाब से उनकी भी तीन चार शादियां I think हो चुकी है। जो गलती अरमान ने करी वो कोई ना करे। उस चीज से निकलना हमारे लिए बहुत मुश्किल था। ना मैं कृतिका को देख के खुश थी, ना कृतिका मुझको देख के खुश थी। एक मयान में दो तलवार नहीं रह सकती। तो देबोलीना के लिए भी मेरे को एक ही मैसेज है, बहन आप भी इस गेम में बहुत पहले आई थी और मेरे मेरे हिसाब से आप भी वहां कुछ उखाड़ नहीं पाई।
अगर Wildcard Entry में आपको बुलाते हैं तो आप क्या जाओगे?
बिल्कुल बिल्कुल जाऊंगी और ये अपॉर्चुनिटी मैं बिल्कुल नहीं छोड़ना चाहती हूँ।
तीखी मिर्ची।
Chandrika Dixit इस चीज का कार्ड खेल रही है कि मैं यूपी से हूँ, हमको ऐसे ही बात करना आता है। दीपक जी, चंद्रिका और शिवानी ये तिगड़ी में खेल रहे हैं। तो अभी हमारा तो तिगड़ी टूट गई है, वहां पे एक तिगड़ी और।
इन्होंने सोचा था कि अब Bigg Boss OTT season 3 से छुटकारा मिल गया है, घर आऊंगी, आराम करूंगी, नींद पूरी करूंगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। चार चार बच्चों की जिम्मेदारी, आठ आठ चैनलों की जिम्मेदारी और ढेर सारे interview. Payal, welcome to ABP live and ENT live. और आज हम पायल के साथ करेंगे ढेर सारी बातचीत और बहुत सारे सवाल हमारे मन में हैं। मेरे साथ senior journalist Amit Bhatia sir भी हैं। सर, पहला सवाल आप क्या करना चाहेंगे? क्योंकि देखिए मेरे पास तो सवालों की फहरिस्त है।
मेरे पास भी बहुत लंबी है, मतलब पहले आपने बहुत सारे इंटरव्यू, मुझे लगता है घर आके तो कोई इंटरव्यू नहीं दिया आपने, पहला ही है
आ, घर आके मैंने जूम कॉल पे इंटरव्यू दिया है इस हाल।
जूम कॉल, क्योंकि हमने यहाँ पहले भी इंटरव्यू किया हुआ है, हमने दो तीन बार इंटरव्यू किया हुआ है और मतलब ये जगह हमारे लिए बड़ी जगह।
हाँ जी, हाँ जी जी। आपके अलावा किसी और के साथ घर पे बैठ के नहीं किया।
<laughs>
तो thank you so much. सबसे पहले आप इतनी दूर से मेरे इंटरव्यू के लिए आए और शायद इस समय पे मुझे बहुत सारी चीजें इंटरव्यू पे बतानी थी और वो मौका आपने मुझे दिया, उसके लिए thank you.
हम तीसरी बार आ रहे हैं और इस बार तो फील हो रहा है कि घर खाली खाली लग रहा है।
बिल्कुल, क्योंकि घर का अगर एक भी सदस्य जाता है ना तो घर खाली हो जाता है। चाहे मेरी पूरी टीम तीस बंदों की टीम यहाँ पे है, पर अरमान और कृतिका नहीं है तो ये घर खाली है।
बिग बॉस से आने के बाद कोई सबसे बड़ा बदलाव जो आपके जीवन में हुआ?
बिग बॉस से घर आने के बाद एक बहुत, हाँ बदलाव है, बिल्कुल है कि जो मैं लोगों के लिए सोचती हूँ ना कि कोई भी मुझे मिलता है तो मैं उसके लिए दिल से सब कुछ करती हूँ, पर अब वो चीज़ ना छोड़नी पड़ेगी क्योंकि हर कोई इंसान सामने वाला आपके जैसा नहीं होता। ये मैंने वहाँ पे सीखा है और ये बदलाव मैं अपनी लाइफ में लेके आऊँगी।
पायल, ये सारे क्वेश्चंस हैं वैसे तो, मतलब आपका, अरमान का और कृतिका का बिग बॉस में जाना अपने आप में मुझे लगता है कई लोगों को एक ऐसी चीज दिखी जिसके बारे में शायद कभी किसी ने सोचा नहीं था। पहले तो मैं ये जानना चाहूंगा, क्योंकि हमें आपकी कहानी पता है, हमने बहुत तफसील से आपसे कृतिका से जानी हुई है, बिग बॉस में जो होता है क्या असली में होता है, करवाया जाता है? ये बड़े सारे लोगों के मन में ये सवाल हो।
बिल्कुल मैं बता देती हूँ, बिग बॉस मुझे भी ऐसा लगता था स्क्रिप्टेड है, उनको स्क्रिप्ट मिलती है और वो स्क्रिप्ट के हिसाब से लड़ते हैं, रहते हैं, खाने के लिए लड़ते हैं, पर ऐसा कुछ नहीं है। जो भी कुछ होता है वो लाइव होता है, जेन्युइन होता है। अगर छोटी अंडे पे लड़ाई है तो वो जेन्युइन अंडे पे ही लड़ाई है, बिग बॉस नहीं करवाता वो लड़ाई। तो ये सब कुछ जेन्युइन है, कुछ भी स्क्रिप्टेड नहीं है।
इस बार दो चीजें हमने देखी कि एक तो फोन मिल गया, ऊपर से एलिमिनेशन बहुत फास्ट फास्ट हो रहा है क्योंकि गेम छोटा है, इसको आप कैसे लेते हो?
हाँ। हाँ, गेम छोटा है। इसको देखो, मेरे लिए तो फोन मिल गया वो कोई प्रॉब्लम नहीं थी मेरे लिए, पर जो ये एक नई चीज उन्होंने रखी है बाहर वाला, ये बाहर वाले की वजह से मुझे ऐसा लग रहा है बहुत सारे अनफेयर इविक्शन हुए हैं। जैसे कि नीरज भैया, वो इस गेम में मुझे ऐसा लग रहा था बहुत स्ट्रांग थे, बहुत जेन्युइन थे और उनको अपने आप को दिखाना चाहिए था उस गेम में, क्योंकि वो यूथ को बहुत सारे मैसेजेस दे सकते थे। दूसरा मैं, क्योंकि मेरा वोटिंग इतना अच्छा था, सब कुछ बहुत अच्छा था, पर उस बाहर वाले ने ऐस, ऐसे कैंडिडेट्स को सेव किया जिनकी वजह से मैं निकल गई। फिर पॉलोमी, पॉलोमी भी बहुत अच्छा गेम खेल रही थी, वो ग्रुप्स में नहीं बैठती थी, उसका जहाँ दिल करता था वो बैठती थी, तो उसको भी जो है बाहर वाले ने उसके साथ भी अनफेयर किया। तो मुझे ऐसा लग रहा है इस पूरे जितना ओ टी टी 3 में जो बाहर वाला है ना, वो कॉन्सेप्ट शायद नहीं होना चाहिए था। तो जो ये गेम है ये फेयर चलता,
अच्छा, एक आपको लगता है कि आपने बिग बॉस में जाके बहुत लोगों की जो दुकानदारी है जो मंदी पड़ी हुई थी उसको, क्योंकि बहुत लोग एकदम जाग गए, ट्वीट करने लग गए, मतलब जो समाज सेवा की बातें और ऐसी बातें जो मतलब कभी वैसे नहीं करते थे, और कहीं ना कहीं एक नेगेटिविटी खूब करने की भर भर के हो रही है।
उभर के आए हैं। जी जी। जी जी जी, देखो भर भर के मिल रही है, हो रही है।
तो इसको एनकैश करने के लिए भी तो बिग बॉस ने ऐसा नहीं किया कि चलो ठीक है, क्योंकि बहुत शॉकिंग है। मतलब मुझे पता चला कि मुझे लगा कि नहीं ये क्या करेंगे, एक सीक्रेट रूम में भेज देंगे और वहां से पायल विल ऑब्जर्व.
हाँ।
ठीक है, मुझे हम्म
एक्चुअली क्या, जब मैं उस घर से मैं सारी फॉर्मेलिटीज पूरी करते करते मुझे तकरीबन 1:30 बज गए जब मैं उस घर से निकली। वो हमें टाइम का तो वहाँ पे अंदाजा होता नहीं था कितना क्या टाइम हो रहा है। हम लोग सोते थे और तुरंत गाने बजने लग जाते थे। हमें लगा अभी तो हम सोए हैं और अभी उठा दिया गया। तो वहाँ हमारी नींद का बहुत लोचा हो रहा था, सब लोग बहुत ही हो रहे थे कि यार नींद ही पूरी नहीं हो रही है। फिर वहाँ पे एक नेजी भाई है जिनकी वजह से मैं नॉमिनेट थी, रैपर जो है, वो एग्जैक्ट टाइम बताते थे।
रैपर्स
अगर उनसे कोई टाइम पूछ ले कि भाई क्या टाइम, और पूरा बिग बॉस हाउस उन्हीं से टाइम पूछा था। तो मैंने बोला एक दिन कि आपको इतना एक्यूरेट टाइम क्यों पता है? तो वो कहते कि जब मैं उठता हूँ ना, मैं टाइम नोट करता हूँ और उसके हिसाब से मैं, जैसे हमें 8 बजे उठाते हैं, कहने के हिसाब से हमें 8 बजे उठाते हैं, कह रहे उसके हिसाब से उनकी मैथमेटिक्स बहुत अच्छी है, कह रहे मैं उसके हिसाब से अपनी नमाज पढ़ता हूँ। वो 5 वक्त की नमाज अंदर लेते हैं, सना और Sana Sultan और नेजी भाई, तो उसके अकॉर्डिंग वो पूरा टाइम बता रहे थे। तो जब मेरा नॉमिनेशन हुआ तो वो प्रक्रिया चल रही थी, जब सब सेव हो गए और लास्ट में मैं, शिवानी, लवकेश और सना सुल्तान जब हम बचे थे, तो साई केतन ने अपनी वो वाली पावर जो छोड़ के उसको सना को, सना फ़र्स्ट डे से नॉमिनेट हो रही है, पर वो बचती गई। शिवानी नॉमिनेट हो रही है, वो बचती गई। तो वही है कि वहाँ पे टाइम आपको नहीं पता लग रहा है आप कब आ रहे हो, कब जा रहे हो, ये चीज़ है।
तो जो बड़े सारे लोगों ने जो कमेंट बाजी की, राखी ने भी की और बाकी लोगों ने, उनको क्या बोलना चाहेंगे?
तो सबसे पहले तो मैं राखी के लिए बोलना चाहूँगी कि राखी का एक्चुअली काम ही है, जब उसे में थोड़ा सा कोई पूछना बंद कर देता है तो जो भी नया गरम टॉपिक चल रहा होता है वो उन पे बोल के वीडियो बनाती है। और मेरे सुनने में ऐसा है, लोग उनसे बनवाते हैं, लोग उनसे बनवाते हैं, उन्हें पे करते हैं। उनकी एक वॉइस रिकॉर्डिंग है मेरे पास जिसमें उन्होंने अरमान के लिए वीडियो तो बनाई, पर उन्होंने नाम गलत ले दिया।
हम्म, रणवीर कह दिया।
उनको आ, मुद्दा नहीं पता, उनको ये नहीं पता वो किसके बारे में बोल रही हैं, बस उन्हें बोलना है। तो मेरा राखी जी को यही कहना है कि आप पहले अपने रिलेशंस को सुलझा लो और ये समझो पहले कि आपका एक्चुअल रिलेशन है कौन, आपका असली पति है कौन। मेरे हिसाब से उनकी भी तीन चार शादियां I think हो चुकी है। तो सबसे बड़ा पॉलीगेमी का जो अगर बोला जाएगा तो वो राखी जी है। हम तो सपोर्ट करते नहीं। मैंने अपने हर इंटरव्यू में आ, ये चलो बिग बॉस के बाद हमारे, इससे पहले भी हमने बहुत सारे इंटरव्यू दिए हैं, आपके साथ भी दिए हैं, बहुत सारे चैनल्स के साथ दिए हैं। वहां पे हम सब ने, चाहे मैं हूँ, चाहे कृतिका हो, चाहे अरमान, हमने हमेशा बोला है कि तीन सा, दो तीन मतलब दो शादियों को हम सपोर्ट नहीं करते। हमारी बहुत बुरी हालत हुई थी, उस चीज से निकलना हमारे लिए बहुत मुश्किल था। ना मैं कृतिका को देख के खुश थी, ना कृतिका मुझको देख के खुश थी, क्योंकि ये मुहावरा बिल्कुल सही है कि एक मयान में दो तलवार नहीं रह सकती। पर अगर आज उस एक मयान में दो तलवार है तो सिर्फ वो मेरे और गोलू की वजह से है, इसमें अरमान का कोई हाथ नहीं है। तो हिंदुस्तान के सभी भाइयों को मेरा मैसेज है और हम तीनों का मैसेज है, वो आएंगे, आने के बाद भी उनका भी यही मैसेज रहेगा कि जो गलती अरमान ने करी वो कोई ना करे।
देवलीना ने भी बोला और पहले भी कहीं ना कहीं उन्होंने कुछ वक्त पहले भी एक मुद्दे को उठाया था और कहीं ना कहीं
वो शुरुआत में उठाया था जी। तो देबोलीना के लिए भी मेरे को एक ही मैसेज है कि आ, उन्होंने बोला कि इन लोगों को इस गेम में क्यों लिया, क्या लिया। तो बहन आप भी इस गेम में बहुत पहले आई थी और मेरे मेरे हिसाब से आप भी वहाँ कुछ उखाड़ नहीं पाई, ठीक है। बिग बॉस ने मुझे नहीं पता आपके अंदर क्या देखा, एक गोपी बहू के बाद तो शायद आपकी पर्सनैलिटी उभर के आई नहीं। वो एक सीरियल था जिससे आप अभी तक बैठ, बैठ के खा रही हैं, आपको कोई गेम मिल रहा होगा। और दूसरा मैं ये कहना चाहती हूँ कि आप खुद इतनी ट्रोलिंग का सामना करके बैठी हो आपकी शादी को लेके, आपने एक मुस्लिम इंसान से शादी करी, वो आपकी चॉइस थी क्योंकि आप उन्हें प्यार करते थे और इंसान प्यार के लिए कुछ भी करता है, जो हमने किया। अगर जो चीज़ आपके लिए वैलिड है वो चीज़ हमारे लिए वैलिड क्यों नहीं हो सकती? आपका प्यार आपके लिए वैलिड है, हमारा प्यार वैलिड नहीं है। तो आ, किसी को ट्रॉल करने से पहले आप खुद देखो कि आप किस रिलेशन में हो, मेरा यही कहना है आपको। और यहाँ से आपको कुछ नहीं मिलेगा। अगर आप चाहती हो कि मैं आपके लिए स्पेशल वीडियो बनाऊं तो वो मैं नहीं करूंगी, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी बहुत सारे काम है, मेरे चार बच्चे, मेरा इतना बड़ा घर है, आपके पास शायद काम नहीं होगा, इसलिए आप हमारे बारे में बात करें।
अच्छा, आप जैसे ही घर से निकली तो लोगों के कमेंट आने लगे, आपके ब्लॉग्स में भी आने लगे होंगे, आप जो इंटरव्यूज दे रही हैं उसमें भी लोग परेशान हो गए कि नहीं यार इनको तो घर में ही रुकना चाहिए था, इन्हें अब नहीं आना चाहिए था, पायल बहुत स्ट्रांग है और बहुत अच्छा खेल रही थी। मुझे यकीन है कि इस इंटरव्यू के नीचे कमेंट में आ जाएगा कि पायल आप क्या फिर से जा रही हैं। तो आप दर्शकों को बता दो कि अगर Wildcard Entry में आपको बुलाते हैं तो आप क्या जाओगे?
बिल्कुल बिल्कुल जाऊंगी और ये अपॉर्चुनिटी मैं बिल्कुल नहीं छोड़ना चाहती, क्योंकि जो चीज़ मैं नहीं कर पाई, जो चीज़ मैं आप लोगों को नहीं दिखा पाई, वो मुझे मौका ही नहीं मिला। क्योंकि अभी तो हमें यही लग रहा था कि अभी तो स्टार्ट हुआ है, शुरुआत हुआ है, तो अभी तो हम अपने घर की तरह रह रहे थे।
शुरुआत है, राइट।
अभी वो जो गेम के अंदर उतर के खेलना, जो ऑलरेडी बहुत सारे लोग वहां कर चुके हैं, वो नहीं कर पाई मैं।
आपको ऐसा तो नहीं लगा किसी प्रेशर में आपको घर से निकाला गया? मतलब
नहीं, मुझे ऐसा तो कोई नहीं,
ऐसे कमेंट्स भी पढ़े मैंने कि मतलब कि बस निकालना था किसी वजह से तो निकाला, कोई रीजन नहीं था।
मेरा हाँ मेरा निकालने का कोई रीजन नहीं था, पर मैं इसके लिए बिग बॉस के मेकर्स के लिए भी नहीं बोलूंगी क्योंकि उनके हाथ में नहीं था। उन्होंने तो एक अपॉर्चुनिटी, एक पावर दे दी थी बाहर वाले को, वो उस बाहर वाले के पास पावर थी मुझे निकालने की, अदरवाइज तो मैं उस गेम में थी।
ये भी मैं जानना चाहूंगी क्या बिग बॉस सच में खाना नहीं देते हैं?
नहीं, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है गाइस। बिग बॉस खाना देते हैं और भर भर के, इतना फ्रूट्स हमारे अपने घर में नहीं आता जितना फ्रूट्स वहां आता है।
क्यों लड़ाई होती है फिर?
वहां लड़ाई इसलिए होती है कि कुछ नॉन वेजिटेरियन है, कुछ वेजिटेरियन है, तो वेज नॉन वेज को तो वेज भी मिल रहा है, नॉन वेज भी मिल रहा है, वेजिटेरियन को सिर्फ वेजिटेबल वेजिटेरियन मिल रहा है। तो लड़ाई इस चीज की है कि तुम तो ये भी खाते हो और ये भी खाते हो, पर हमारे पास तो यही है सिर्फ। लड़ाई इस चीज की होती है अंदर।
आप अब कुछ क्वेश्चन है सर इनके लिए, रैपिड फायर राउंड है, तो मैं चाहूंगी कि आप इनका जल्दी से जवाब दे दें क्योंकि ये वही आपके फैंस ने पूछा है, तो मैं चाहती हूँ आपसे ये जल्दी जल्दी पूछ लूँ। अच्छा, कौन से कंटेस्टेंट आपको लगता है इनमें से हैं? तो पहला है तीखी मिर्ची,
Chandrika Dixit,
और क्यों रीजन?
क्योंकि एक्चुअली वो ना अभी तक भी गेम में उतरी नहीं है खेलने के लिए, वो सेफ कार्ड खेल रही है, वो सबके साथ अच्छी गुड बुक में रह रही हैं, ताकि उनको लगता है कि अंदर वाले ही हैं जो नॉमिनेशन में लाते हैं और बचाते हैं, तो इसलिए मुझे ऐसा लगता
एक उन्हीं पे एक सवाल मैं पूछना चाहूंगा, क्योंकि मेरे घर के बिल्कुल पास उनका स्टॉल लगता है और बहुत भीड़ रहती है वहाँ पे, बहुत बवाल जो भी होता है वो हम सब ने देखा है वहाँ पे। तो जब सोशल मीडिया पे वो कोई भी वीडियो डालती हैं उस पर मैक्सिमम कमेंट्स नेगेटिव होते हैं, मैक्सिमम मतलब 99% कमेंट्स जो होते हैं वो नेगेटिव होते हैं, आपको वो कैसी लगी?
नहीं, घर के अंदर वो बहुत अच्छी थी, उसका नेचर, वो सबके साथ इक्वल रहती थी।
शो से पहले आप मिली उनसे कभी?
नहीं, मैं शो से पहले कभी नहीं मिली। अरमान जी मिले हैं उनसे शो से पहले, पर मैं कभी नहीं मिली। और अंदर वो जब तक मैं थी वो बहुत अच्छे से, वो बहुत इज्जत करती है, बहुत अच्छे से सबसे ट्रीट करती है, तो मुझे नेचर ठीक लगा। अब बाहर भी वही है ना कि बाहर आप छोटी सी क्लिप निकाल के, मैं ऐसी बहुत सारी क्लिप्स हैं जिसपे अरमान और कृतिका को बहुत ज्यादा नेगेटिव दिखाया गया है, तो वो क्लिप्स पे जाके मैं एक थॉट नहीं बना सकती कि नहीं इंसान कैसा है। जब तक आप मिलते नहीं हो आपको नहीं पता लगता सामने वाला क्या है।
हम्म। दूसरा, आपको लगता है कि ऐसा कंटेस्टेंट है जो एड़ा बनकर पेड़ा खा रहा है?
एड़ा बन के पेड़ा खा रहा है, एड़ा बन के पेड़ा खा रहा है मेरे हिसाब से मोनिशा है, क्योंकि मोनिशा लवकेश और विशाल के बीच में रहती है। उनको पता है कि ये दोनों जो है, क्योंकि लवकेश के पास एलविश आर्मी भी है, उनका खुद का भी चैनल है और लोग उन्हें बहुत, यूथ बहुत पसंद करता है, तो वो लास्ट तक जाएगा, उनको ऐसा लगता है। और उसके साथ विशाल रहता है, क्योंकि वहां पे जय वीरू की जोड़ी उन लोगों ने बना रखी है, तो उनको लगता है जब तक मैं उनके साथ रहूंगी मैं सेफ रहूंगी इस गेम
तीसरा, कौन लगता है आपको कि विनर है ट्रॉफी के सबसे करीब?
में। देखो, अगर मैं अभी अरमान और कृतिका का बोलूंगी तो वो वैलिड नहीं लगेगा आप लोगों को, क्योंकि वो मेरे वो मेरे घर के हैं।
नहीं, आप बोल सकते हो बिल्कुल। मतलब हमने एक अभी कल पोल किया, वॉक्स पॉप किया, तो उसमें ये निकल के आया कि बिग बॉस दो ही लोग चला रहे हैं, अरमान और Ranvir Shorey.
तो मुझे ऐसा लगता है इन दोनों में से कोई एक बंदा ट्रॉफी का विनर होगा और दोनों बराबर खेल रहे हैं, तो मैं दोनों में से एक नहीं बोल सकती, दोनों अच्छा खेल रहे हैं।
आपको एक चीज लगती है अरमान ने कहीं ना कहीं अपने गुस्से को कंट्रोल में करा है बिग बॉस हाउस?
बहुत बहुत बहुत।
हमने एक वीडियो भी बनाया था, मतलब मैंने कहा थी अरमान जितने शांत दिख रहे हैं, ही इज वेरी एग्रेसिव. जितना हम उनको पर्सनल लेवल पे जानते हैं कि उनमें बहुत एग्रेशन है, बट उन्होंने कहीं ना कहीं खुद को बहुत एकदम
एक्चुअली क्या मैं आपको बताती हूँ, वो एग्रेशन उनको क्यों आता है। अगर वो कोई काम कर रहे हैं और वो आपको दस बार समझा रहे हैं कि ये काम ऐसे नहीं होगा, ऐसे होगा, और वो काम गलत हो जाता है, तो फिर वो बहुत गुस्सा करते हैं। लेकिन अगर ऐसे फालतू का एग्रेशन नहीं है उनके अंदर, वो चीजों को समझाते हैं, अंदर भी वो वही कर रहे हैं, पर वो गुस्सा, जैसे वो रोटी वाली बात होगी विशाल के साथ कि कच्ची रोटी नहीं खाऊंगा, तो वो थोड़ा शाउट उन्होंने किया,
एक दिल बड़ा होना चाहिए के साथ रणवीर ने जो बोला था, तो अरमान ने उस वक्त भी उनको समझाया था, मतलब आराम से बात की थी उनसे।
रन वो समझाया था, हाँ अच्छे से बात की थी, समझाया था, क्योंकि रणवीर जी से उनकी बहुत अच्छी बन रही है।
हम्म।
चौथा है यारों का यार, कौन है बिग बॉस में?
यारों का यार साई केतन, क्योंकि वो जिससे दोस्ती कर रहा है उसका साथ दे रहा है अंदर। जैसे उन्हें अरमान जी को और दीपक जी को सेव किया, उसके बाद अपनी वो छोड़ के इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी बाहर वाले वो छोड़ के उन्होंने सना सुल्तान को सेव किया, तो मुझे लगता है यारों का यार साई केतन।
हम्म। बॉसी।
बॉसी तो बॉसी तो मुझे इतना कोई लगा नहीं होगा।
And lastly undeserving contestant.
Munisha ji, क्योंकि मुझे उनका सिर्फ वो कार्ड पढ़ने के अलावा उस गेम में कुछ वो दिख नहीं रहा है, काम दिख नहीं रहा। मुझे नहीं पता बिग बॉस ने उनको क्यों लेके आया है, किस लिए लेके आया है। वो हमेशा सिर्फ कार्ड ही पढ़ती है।
और ये मेरा सवाल है, किसको सबसे ज्यादा मिस कर रहे हो, अरमान या कृतिका?
एक्चुअली क्या है ना कि अरमान के साथ हम इतना रहते नहीं है। मैं कृतिका को ज्यादा मिस कर रही हूँ क्योंकि ट्वेंटी फोर आवर्स कृतिका मेरे साथ रहती है, चाहे वो व्लॉगिंग हो, चाहे वो सोना हो, चाहे वो खाना हो, चाहे वो शॉपिंग हो, चाहे कुछ भी हो, तो मैं कृतिका को ज्यादा मिस कर रही
पर अभी आप चाहोगे तो नहीं ना कि वो आ जाए?
हूँ। नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं चाहती हूँ। अच्छा, मुझे जब मैं निकल रही थी घर से बाहर तो मुझे बोलती टेंशन मत ले, मैं जल्दी आ रही हूँ। मैंने उसको बोला जल्दी नहीं आना है, खेल के आना है पूरा। तो मैंने उसको यही मैसेज, और जाते जाते मैंने अरमान जी को भी एक ही मैसेज दिया था, यही समझाया था कि लोगों के बीच में मत बोलो, जहां आपको कोई बोले वहां मत, वहां बोलो, क्योंकि उनकी आदत जो है ना, वो अगर कुछ भी गलत दिख रहा है तो वो बोलने लग जाते हैं और वही लोगों को पसंद नहीं आ रहा है, अंदर वाले घर वाले को।
अच्छा, जब आप गए थे बच्चों का क्या रिएक्शन था? मतलब एक इस चीज़ पे भी बड़े मैं आर्टिकल्स पढ़ रहा था कि पता नहीं कितनी नैनीज, तीस नैनीज और ये वो को बच्चों के भरो बच्चों को उनके भरोसे छोड़ के आ, क्या नाम है बिग बॉस में चला गया कपल, तो बच्चों का रिएक्शन क्या था उस वक्त?
एक्चुअली क्या, बच्चे बहुत छोटे हैं अभी, तो उनको जब हम गए तो वो सो रहे थे क्योंकि हमारी सुबह की फ्लाइट थी, हम उन्हें प्यार व्यार करके चले गए थे। एक दिन रात हम हम नहीं सोए कि हमारे पास इतना टाइम है हम बच्चों के साथ स्पेंड कर ले, पर बच्चों को इतना पता नहीं है क्योंकि ऑलरेडी लक्ष्य है, अब हमारी निक्की है, सूरज है, हमारी पूरी टीम है, वो बच्चे सबसे घुले मिले हुए हैं, तो उनको वो जो माँ बाप को मिस करने वाली वो हुई नहीं। पर जब मैं वापस आई, मैं दस बारह आई थिंक पंद्रह दिन मुझे हो गए थे, तो मुझे वो लोग लेने आए थे, मेरे चारों बच्चे लेने आए थे, और ऐसा लग रहा था कि वो मेरा वेट कर रहे थे कि मम्मी एयरपोर्ट वाला कि, कि वो मे, मे, अगर मेरी जगह गोलू भी आती तो उनका सेम रिएक्शन, एक्शन रिएक्शन रहता।
एयरपोर्ट वाला, यस, that video बहुत इमोशनल है।
वो वेट कर रहे थे और जैसे तीनों को ऐसे छोड़ा ना, वो भाग के आ रहे थे मेरे पास। तो बच्चों ने यहाँ से पता है बच्चे मिस कर रहे थे हमें।
अच्छा, बड़े सारे लोग अंदाजा लगा रहे हैं इतने लोगों की टीम, उतने लोगों की टीम, टीम है कितने लोगों की?
आ, देखो हमारी टीम अगर आप लगा तीस लोग हैं जो हर वक्त हमारे पास रहते हैं यहाँ पे, और जो बाहर हमारे जैसे अभी जो बिजनेस हम स्टार्ट कर चुके हैं ऑयल का, साथ में स्लिमिंग का, तो वहाँ पे भी दस लोग हैं हमारे पास। और अभी ये टीम और बढ़ने वाली है क्योंकि हमारा तूबा कलेक्शन हमारी बेटी के नाम से क्लोथिंग ब्रांड आ रहा है, स्किन क्लिनिक आ रहा है, फिर हमारा एक स्टूडियो आ रहा है, तो बहुत सारी अब बहुत सारे लोग बढ़ने वाले हैं।
तो बच्चों का ख्याल रखने के लिए कितने लोग हैं?
बच्चों के ख्याल रखने के लिए तीन नैनी सुबह है, तीन नैनी रात में है, अभी मुझे ऐसा लग रहा है और नैनीज बढ़ानी पड़ेंगी
तीन। हम्म।
हम्म।
क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा एक्टिव हो रहे हैं।
हम्म।
पहले बच्चे जहाँ पे बिठा दो वहाँ बैठते थे, अब बच्चे जहाँ पे बैठा दो वहाँ नहीं बैठते।
हम्म।
अगर मैंने यहाँ बिठाया है तो वो बाहर मिलते हैं, तो हमें उनके लिए ट्वेंटी फोर आवर्स रखना पड़ता है। तो ऐसा लग रहा है और बढ़ाना पड़ेगा क्योंकि हमारा काम और बढ़ गया, और अगर इस वक्त हम काम नहीं करेंगे तो फिर वो हमारा फेस चला जाएगा काम करने का।
बिल्कुल बिल्कुल।
और ये जितना भी कुछ कर रहे हैं वो हमारे चार बच्चों के लिए कर रहे हैं।
अच्छा, बिग बॉस से निकलने के बाद बिग बॉस फॉलो कर रही हैं कि नहीं?
अब बिग बॉस फॉलो तो कर रही हूँ, हमारे यहाँ अभी इंटरव्यू चल रहा है, अदरवाइज वो सामने वाला टीवी ट्वेंटी फोर आवर्स लाइव रहता है।
हम्म।
हम चौबीस घंटे देखते हैं उस घर में क्या चल रहा है।
हम्म। तो अब आप बाहर से आके अरमान कृतिका का गेम अच्छे से देख पा रही हैं, कोई ऐसी एडवाइस आप दोनों को देना चाहेंगी?
मुझे ऐसा लग रहा है कि गोलू अभी, गोलू अभी भी थोड़ी सी जो है गेम में नहीं उतर पाई है, वो लोगों को नहीं समझ रही है। वो अभी भी वो भोलापन जो है उसका कि सबसे अच्छे से वो वही कर रही है। पर अरमान जी तो वो ऑलरेडी शुरुआत से ही खेल रहे, तो अरमान जी के लिए तो कोई एडवाइस नहीं, आप बहुत अच्छा खेल रहे हो। पर गोलू वो अपना घर नहीं है बेटा, वो बिग बॉस हाउस है, वहाँ जो घर वाले हैं वो हमारे घर वाले नहीं है, सब अपना अपना गेम खेल रहे हैं, तो तू भी गेम स्टार्ट कर दे अब।
अच्छा पायल, आप लोग व्लॉग्स चार साल से बना रहे हो, पॉपुलैरिटी आपकी ज़बरदस्त है, देश विदेश बहुत जगह आप घूमते हो, लेकिन ये जो एक एक्सपीरियंस रहा, मुंबई गए आप, एक शो में गए, बिग बॉस ऑलरेडी बहुत पॉपुलर है, इतना मीडिया वहां था, जब आप एविक्ट हुए बहुत सारा मीडिया आपसे बात करने के लिए, बैक टू बैक इंटरव्यूज, वो एक्सपीरियंस कैसा रहा पायल के लिए?
देखो शुरुआत में तो बहुत अच्छा लगता है कि इतने लोग आ रहे हैं, इंटरव्यू ले रहे हैं, पर वो जब इंटरव्यू का टाइम बढ़ता जाता है ना तो जो हालत खराब होती है, मतलब मैंने ऐसे हाथ जोड़ते थे प्लीज अब नहीं, प्लीज अब नहीं, मतलब इतना थक जाता है। लेकिन वो जब देखते हैं ना कि इतने लोग मेरा इंटरव्यू लेने आए हैं, तो वो फीलिंग बहुत अच्छी होती है, एनर्जी आ जाती है कि भाई जो इतने बड़े-बड़े लोगों का इंटरव्यू ले रहे हैं वो मेरा इंटरव्यू लेने आए हैं, तो शायद कहीं ना कहीं कुछ तो किया होगा।
एनर्जी आ जाती है।
तो वो बहुत अच्छा लगा मुझे। और वहाँ जितनी भी मीडिया, मैं, मैं मीडिया में इतनी ज्यादा आप लोगों के साथ भी मेरा बहुत कम, इतना मैं बोलती नहीं,
हाँ, मतलब आप बहुत कम इंटरव्यूज देती हैं, मतलब मुझे लगता है शायद शुरुआत में हमने ही आपके इंटरव्यू सबसे पहले किए थे।
हाँ, कम इंटरव्यूज देती हूँ। हाँ, तो लोगों का ये होता है ना, मीडिया ये करती है, मीडिया वो करती है, तो नहीं भाई, मीडिया आ, सही चीजें दिखाती है। और मुझे तो मीडिया का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा। वो गलत को गलत नहीं, मैं गलत को गलत और सही को सही दिखाती है, ऐसा नहीं करती कि गलत को सही और सही को गलत दिखाती है। तो मुझे ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगा। तो प्लीज मीडिया के लिए अपनी थोड़ी सी सोच चेंज करो। कुछ लोग है ना बोलते हैं कि मीडिया गलत दिखा रही है, तो ऐसा कुछ नहीं है।
उर्फी से भी मुलाकात हुई?
हाँ, उर्फी जी से भी मुलाकात हुई और उससे तो एक्चुअली जब बच्चे हुए थे तब से हमारा बॉन्ड बहुत अच्छा है और सच अ नाइस गर्ल, बहुत अच्छी लड़की है। मुझे ऐसा लगता है पूरी इंडस्ट्री में उसके जैसा नेचर किसी का नहीं होगा।
अच्छा, एक और चीज हमने जो बहुत ही नेगेटिव देखी गई घर में कि आपके व्लॉग में शिवानी आई थी, बहुत अच्छा घुल-मिल हुआ था, आपकी उस वक्त दोबारा से शादी करवाई जा रही थी, घर में शादी का माहौल था, शिवानी खुद आई थी, आपको कंग्रेचुलेट कहा था, हमने वो पूरा व्लॉग देखा है, खुशी खुशी से सब कुछ बीता था।
हाँ राइट।
लेकिन घर में घुसने के बाद अनफॉलो, आपने तो मुझे खाना ऐसे दिया था, बहुत सारी चीजें आ रही हैं, क्यों ऐसा हुआ?
एक्चुअली क्या है ना, उस वो बाहर से अपना पूरा माइंड बना के गई है कि उसे कैसे खेलना है। जब हम अंदर गए थे हमने किसी को इंटरव्यू नहीं दिया था और हमने किसी को बताया नहीं, हमारी सोशल मीडिया पे भी किसी को नहीं पता था हम बिग बॉस में जा रहे हैं, पर उसे ऑलरेडी व्लॉगिंग करने के लिए बोला गया कि आप व्लॉगिंग करते हुए आओ, और स्टेज पे भी व्लॉगिंग करते हुए गई।
हम्म।
और जाने से पहले कि मैंने उसके इंटरव्यू देखे जहाँ पे मनीषा ने उससे बात की थी जो ओ टी टी टू में आई थी, और कोई I don't know Archana Gautam शायद थी, उनसे भी उनकी बात हुई।
हम्म। हम्म। हम्म, मनीषा रानी, हम्म, हम्म।
तो ऑलरेडी उसको मेरे हिसाब से बताया गया था कि अंदर कैसे खेलना है, कि आप कैसे किस चीज को पोर्ट्रे कर पोर्ट्रे करोगे तो आप लाइमलाइट में रहोगे।
पोर्ट्रे करें। हम्म।
तो इसीलिए शायद वो ये सब कर रही है बार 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 बार।
क्या शिवानी वैसी ही है जैसे वो बिग बॉस हाउस में है, या आप तो क्योंकि उनसे पर्सनली मिली है, या बिल्कुल भी अलग है बोलचाल रहने?
नहीं, हाँ, मैंने एक्चुअली अगर आप वो वाले ब्लॉग्स देखोगे जब हमारे यहाँ शादी में आ रही थी, जब उसने कानपुर से ब्लॉग स्टार्ट किया था, तो वो जो भाषा अभी वो यूज कर रही है, देखो सबकी अपनी भाषा होती है और मैं रिस्पेक्ट करती हूँ कानपुर वालों की भाषा के लिए, बहुत अच्छी बात होती है, बहुत मीठे से भी बात करते हैं, पर उसकी भाषा में मिठास नहीं है और वो हिंदी में बात कर रही थी।
हम्म।
अगर आप वो ब्लॉग उठा के देखोगे, बहुत अच्छी हिंदी में बात कर रही थी कि हम लोग शादी में जा रहे हैं, ये है वो है। तो शायद वो इस चीज का कार्ड खेल रही है कि मैं यूपी से हूँ, हमको ऐसे ही बात करना आता है, जिसके लिए रणवीर जी भी उसको बार बार
हम्म।
हम्म
छेड़ते रहते हैं।
हम्म, हम्म, उसकी नकल उतारते हैं।
हम्म। एक सना जो है जो बहुत उर्दू बोलती हैं, आपको लगता है वो उर्दू मतलब जितनी हम, क्योंकि हम भी बहुत से ऐसे लोगों को जानते हैं जो उर्दू बोलते हैं, आपको लगता है वो ज्यादा ही कुछ उर्दू को भुनाने की कोशिश कर रहे हैं?
आला।
बिल्कुल बिल्कुल, ऐसे शुरुआती टाइम पे।
पायल थोड़ा सी एक्टिंग भी हो जाए, आप बहुत अच्छी उनकी एक्टिंग भी करती हैं।
अच्छा, अ, मसला मिसाइल, मसला मिसाइल, आला आला, बहुत आला, बहुत आला। वो कुछ भी खाती है, चाहे वो अंडा खाए, चाहे वो रोटी खाए, चाहे वो कोई काम करे, कोई कपड़ा कोई सामने उसके पहन के आ जाए, आला आला लग रहे हो, आला लग, मतलब उसका आला वर्ड तो छूटता ही नहीं।
आला मतलब वो मैंने कई बार देखा तो मुझे लगा ये शायद थोड़ा ओवर हो रहा है।
अच्छा, मैंने उसको बोला आ, उस राखी के साथ एक और आए थे, उनका नाम मुझे अभी याद नहीं आ रहा है। तो वो भी उर्दू के वर्ड्स यूज़ करते थी कि अवाम देख रही है, अवाम देख, ये वो भी कर रही है। तो मैंने बोला ये तो वर्ड्स उनके
वीना मलिक
हाँ।
अ, अ,
पाकिस्तान से आई थी जो।
नहीं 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 राखी सावंत के सीज़न में।
नहीं नहीं, राखी सावंत के साथ आई थी।
अच्छा राखी सावंत के शो में ओके।
एक थोड़ी हेल्दी सी है।
हेल्दी, थोड़ी हेल्दी है, उनकी बहुत ज़्यादा लड़ाई होती थी अंदर।
हम्म हम्म हम्म।
अर्शी।
अर्शी, अर्शी करती थी, अवाम देख रही है।
अर्शी अर्शी।
अब वो मैंने बोला कि ये तो अर्शी का डायलॉग है। कह रही नहीं मैंने नहीं देखा। मैंने कहा मैंने तो देखा है। कह रही नहीं ये मेरा अपना है। मैंने मैंने कहा आला आला भी वो करती थी और अवाम देख रही।
नहीं वो लेकिन वो इतना नहीं मतलब ये बहुत मतलब वो साफ़ मैंने देखा मैंने देख के लगा कि ये तो आला आला ही आ, हो रहा है मतलब
हाँ, सारे सेम है। अच्छा और उसको पहले ही बता, मुझे ऐसा लग रहा है उसको पहले ही पता था कि नेजी जो है, नेजी का नेचर बहुत अच्छा है। नेजी किसी से फालतू बात नहीं करता है, किसी के लफड़े में नहीं घुसता है और बहुत सॉर्टेड है। जो बात करेगा उससे बात करेगा जितनी, और लोग उसे बहुत प्यार करते हैं नेजी को। तो उसको लगता है वो नेजी के साथ ज्यादा रहती है, उसको जुमला जुमला
शायराना अंदाज रैपर।
हम्म।
करती है सारा, वो शेर व शायरी करती है, तो उसको लगता है मैं उसके साथ सेफ रहूँगी।
संगति का असर तो नहीं पड़ा? आने के बाद आपने किसी को आला कहा?
<laughs> नहीं नहीं, मैंने बिल्कुल भी आला, हाँ अभी एक गेम हमने वहाँ पे खेला था, मछली गई पानी में छपाक छपाक, तो वो हमने अपने घर में बहुत एंजॉय किया है।
हाँ छपाक छपाक।
अच्छा ये बताइए आप इतनी पतली कैसे बहुत सारे आपके व्लॉग्स में इतने सवाल और मुझे लगता है आप शायद व्लॉग में जवाब भी दे चुकी हैं लेकिन उसके बावजूद
ये मैं पतले होने पे इतना ट्रोल भी हुई हूँ, क्योंकि जब मेरी तीन महीने की प्रेगनेंसी थी और मैं जिम में पहुँच गई थी, तो लोगों ने मुझे बोला कि अभी तो इसके टांके भी हील नहीं हुए, ये जिम कर रही है, ये बच्चे इसके नहीं हैं, इसने डिलीवर नहीं किए हैं, हमसे तो एक एक साल तक उठा भी नहीं जाता है, ये जिम कर रही है। तो मैंने अपने आप को समय दिया है, मैंने मेहनत करी है, मैंने जिम की है, मैंने अपनी ज़बान पे कंट्रोल किया है, खाना मैंने रोक दिया है, छः महीने मैंने कार्ब्स छोड़ दिए थे, मेरे इतने वेट लूज करने से मेरे बाल झड़ गए थे सारे, तो मैंने इतना वेट लूज करने के लिए बहुत मेहनत करी है और साथ ही साथ मेरा जो स्लिमिंग फिट प्रोडक्ट जो मैंने यूज़ किया है उससे मेरा वेट लूज हुआ
प्रेगनेंसी के बाद आप क्योंकि प्रेगनेंसी के बाद यही एक बड़ा होता है कि आपको फैट कम करना होता है तो आप कोई टिप्स देना चाहेंगी जो अभी मेटर्निटी?
है। एक्चुअली क्या है ना, ये जो मेरी सेकंड प्रेगनेंसी थी उसमें मेरा इतना वेट नहीं गेन हुआ, उसमें मेरा वेट गेन हुआ था 86, लेकिन जब मेरी फर्स्ट प्रेगनेंसी थी तो मेरी नेचुरल थी, ये तो मेरी आईवीएफ थी, नेचुरल प्रेगनेंसी में मेरी मेरा जो वेट था वो 96 था और उस टाइम पे मैंने 54 किया था, 96 से 54, और अभी मैंने जो किया है वो 86 से 51 पे हूँ मैं अभी, मेरा वेट तो मैं जितनी भी लेडीज जिनको लगता है कि प्रेगनेंसी के बाद वो वेट लूज नहीं कर सकती, ये एक मिथ है। अगर आप चाहो तो कुछ भी कर सकते हो। बहुत सारी लेडीज ऐसी हैं, इवन आउट ऑफ इंडिया इतनी सारी लेडीज है जो प्रेगनेंसी के अंदर भी जिम करती हैं। जब हम प्रेगनेंसी के अंदर भी जिम करें तब भी हमें ट्रोल किया गया था लोगों ने कि लोग क्या कर रहे हैं, ये प्रेग्नेंट है, ये जिम कर रहे हैं। तो आपको अपने को फिट करने के लिए जिम, डाइट बहुत ज़रूरी है और साथ ही साथ आप बहुत सारी चीज़ें योगा कर सकते हैं। अगर आपके पास टाइम नहीं है, आप जिम नहीं कर सकते हो, आप योगा कर सकते हो, आप स्टेयर्स चढ़ सकते हो, अगर <clears throat> आप वॉक कर सकते हो आधे घंटे की। बाकी जुबान पे कंट्रोल तो करना पड़ेगा, क्योंकि अगर <clears throat> 90% आपको जिम नहीं 90% आपको डाइट हेल्प करती है और 10% आपको जिम करती है, तो आपको दोनों चीज़ों को बैलेंस करके चलना पड़ेगा।
अच्छा, अ- अभी elimination राउंड आने वाला है, तीन लोग निकल चुके हैं, आपके मुताबिक अब कौन घर से निकल सकता है?
एक्चुअली ट्विटर पे एक पेज है द खबरी, तो वहाँ पे ऑलरेडी अनाउंस हो गया कि आठ लोग और फिर से नॉमिनेट हो चुके हैं, तो उसमें अरमान जी भी है, शिवानी, अरमान, रणवीर और भी बहुत सारे लोग हैं। तो अभी फिर से मुझे लगता है इस वीक के अंदर अंदर शायद मुझे लग रहा है दो लोग जाएंगे।
हम्म, और वो कौन हो सकते हैं?
मुनीषा जी, मुनीषा जी भी इस लिस्ट में और सना सुल्तान, दो लोग इस लिस्ट में, तो मुझे लग रहा है वो दोनों इस बार जाएंगे। और पिछली बार भी मैंने जब प्रेडिक्ट किया था पौलमी का, तो उस दिन पौलमी ही निकली है, क्योंकि उस घर में रह के आई हूँ, लोगों के साथ रह के आई हूँ, तो उनकी थॉट प्रोसेस क्या है वो मैं समझ के आई हूँ।
मुझे लगता है पायल ने सब सवालों का जवाब जो है वो एकदम बिंदास तरीके से दिया। और कोई बात जो मन में हो, जो एक्सपीरियंस हो, जो शेयर करना चाहते, जो हम नहीं पूछ पाए?
मैं शेयर करना चाहती हूँ कि कहीं ना कहीं लोगों को अंदर, जो घर के अंदर लोग हैं, उनको हमारी तिगड़ी का बहुत ज्यादा डर था, थ्रेट था उन लोगों को।
तीन प्लेयर एक साथ आ जाएंगे।
तीन प्लेयर एक साथ हैं, इनके पास ऑलरेडी तीन वोट हैं, तो कहीं ना कहीं मुझे निकालने का एक रीजन ये भी था कि ये तीन में से दो, ये जोड़ी तोड़ दो, कम से कम एक तो बाहर जाए तो दो रह जाए। दो तो ऑलरेडी, दो दो लोग तो ऑलरेडी खेल रहे हैं वहां पे, जैसे लव और विशाल हो गया, शिवानी और चंद्रिका हो गई, आ, Sana Makbul और साई हो गया, नहीं सॉरी सना सुल्तान और साई हो गया, और रणवीर जी आ, सिंगल खेल रहे हैं, दीपक जी जो है, दीपक जी, चंद्रिका और शिवानी ये तिगड़ी में खेल रहे हैं।
सोलो खेलना है। हम्म।
तो अभी हमारा तो तिगड़ी टूट गई है, वहां पे एक तिगड़ी और ऑलरेडी आ गई।
नहीं, बाहर से तो आप कहीं ना कहीं बाहर आई हैं तो कहीं ना कहीं अरमान और कृतिका को सपोर्ट, एक
फुल सपोर्ट। और मुझे लगता है क्योंकि मेरे जितने में मैं बाहर आई हूँ, मेरे सारे जो व्लॉग्स हैं वो ट्रेंड कर रहे हैं। मेरा पहला ही व्लॉग बिग बॉस से निकलते निकलते ही ट्रेंडिंग नंबर वन पे आया, और ट्रेंडिंग नंबर वन पे पहुंचना बहुत इजी नहीं है। लोगों का प्यार अगर आपके साथ होता है तभी आप ट्रेंड करते हो, तो लोग कहीं ना कहीं लोग हमसे प्यार करते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
जो नए लोग जुड़ रहे हैं, जिनको हमारी लाइफ के बारे में नहीं पता, उनको सिर्फ इतना पता है एक आदमी है, उसकी दो बीवियां हैं और वो एक साथ रहती है, उनके चार बच्चे हैं, तो ये कोई भी हजम नहीं करता है। पर मैं उनको यही कहना चाहती हूँ, जिन लोगों को हमारे बारे में जानना है वो हमारी फर्स्ट व्लॉग से हमें देखना स्टार्ट करो, तो आप लोग जान पाओगे कि एक्चुअल ये जो रिलेशन है वो ये क्यों है और किस लिए अब तक बना हुआ है।
बिल्कुल, और हम दो ढाई साल से आपको कवर कर रहे हैं, इसी घर में आते हैं, इसी घर में इंटरव्यू करते हैं, तो सब कुछ असली है, सारे व्लॉग्स भी असली हैं और बच्चे भी असली हैं, बीवियां भी असली हैं और प्यार भी असली है। So all the best Payal, and I hope Armaan या कृतिका में से कोई एक ट्रॉफी लेके आए, ट्रॉफी तो घर में ही आएगी, वैसे भी कोई एक ही जीतता।
जी बिल्कुल बिल्कुल। जब हम स्टेज पे गए थे तब भी हमारा यही था कि तीनों में से कोई भी जीते, कोई भी विनर हो, ट्रॉफी तो घर में ही आनी है। लोगों के लिए हम तीन हैं पर हमारे लिए हम एक ही है।
चलिए, इंटरव्यू अगर आपको अच्छा लगा तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, और पायल से और कोई सवाल है तो आप भी हमें लिख के जरूर बताइएगा।
Thank you so much.
और इंटरव्यू पूरा देखिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और लाइक करिए।
और हो सकता है अगला इंटरव्यू बिग बॉस की ट्रॉफी के साथ तीनों लोगों के साथ, यहाँ
बिल्कुल।
वो वा, नहीं, वो फिर हम वहाँ आपके स्टूडियो पे आके करें।
ट्रॉफी रखी हो। <laughs> बिल्कुल, क्या बात है। Thank you so much.